अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंसान के अंदर डर होना चाहिए, लेकिन अल्लाह का। लेकिन जब ये डर किसी और का होता है तो हमें शिर्क की खाई में ढकेल देता है। आज हम एक ऐसे ही डर यानी टोने टोटके पर बात करेंगे जिसे हमने और आपने अपने आसपास होते हुए देखा है। हमें कई सवालात इस ताल्लुक से मिले फ़ोन और मैसेजेस के ज़रिए से, इसीलिए आज हम इस बात को लेकर के आए हैं इस्लाम की अदालत में। जो हमारे नए व्यूवर्स हैं उन्हें मैं बताता चलूं कि इस प्रोग्राम में हम वायरल मैसेजेस और ऐसे सवालात को लेकर के आते हैं जो हमें अक्सर लोग पूछते हैं। इन मैसेजेस को हम कुरान और हदीस की कसौटी पर परख कर देखते हैं कि वो कितनी सच्ची और कितनी झूठी। आज हम इस्लाम की अदालत में लेकर के आए हैं वो तरीका जो हमारे समाज में बहुत ज्यादा राइज है, वो है डर और buri nazar se bachne ke liye bachchon ko kala teeka lagana। जब हमने इसकी जांच पड़ताल शुरू की तो हमारे नजर से गुजरी ये हदीस। सैयदना उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने एक खूबसूरत लड़के को देखा तो फरमाया कि इसकी ठोड़ी पर काला रंग लगा दो ताकि इसे नजर न लगे। अक्सर लोगों को यह हदीस नहीं पता होगी। हम कोशिश करते हैं कि इस प्रोग्राम में दोनों तरफ की बातों को रखने की, और यही तरीका है इंसाफ का। लेकिन जब हमने इस हदीस की जांच पड़ताल शुरू की तो हमने देखा कि यह हदीस बिला सनद है। नाजरीन, मैं आपको शॉर्ट में बता दूं कि सनद क्या होती है। जिन लोगों के जरिए से हम तक हदीस पहुंचती है उसे सनद कहा जाता है। यानी शॉर्ट में समझ लीजिए कि पता, एड्रेस। ये रवायत शर्ह सुन्ना जिल्द नंबर 12 सफा नंबर 166 में मौजूद है। जब ये रवायत बिला सनद है, इसकी सनद का कोई अता पता ही नहीं है, तो इससे हुज्जत कैसे पकड़ी जा सकती है? इसको दलील के तौर पर नहीं पेश किया जा सकता है। अब रही बात नजर बद, buri nazar. नाजरीन जान लें कि buri nazar का लगना हक है, किसी की भी नजर किसी को लग सकती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी की रवायत है कि अल-ऐनु हक्कुन, नजर का लगना हक है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी को भी नजर लग गई थी। इन दोनों हदीसों से पता चलता है कि नजर का लगना हक है, किसी की भी नजर किसी को लग सकती है। लेकिन नजर बद से बचने और बचाने के लिए काला टीका लगाने का सबूत अल्लाह के रसूल से नहीं मिलता और न ही अल्लाह के रसूल के साथी यानी सहाबा इकराम से मिलता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम नजर बद से बचने और बचाने के लिए अपने बच्चों को काला टीका नहीं लगाया करते थे। एक और बात कि हम और आपका इस बात पर ईमान है कि हर चीज का कंट्रोल अल्लाह के पास है, लेकिन जो लोग काला टीका लगाते हैं वो ये समझकर लगाते हैं कि ये काला टीका नजर बद से बचा लेगा। आप सोचिए जरा कि काला टीका लगाने वालों का भरोसा किस पर है?
अल्लाह पर या इस काले टीके पर? अल्लाह को छोड़कर इस मामूली काले टीके पर भरोसा है, यह तो शिर्क हो जाएगा। जो हक अल्लाह को देना चाहिए था उन्होंने इस काले टीके को दे दिया। आपका भरोसा अल्लाह पर नहीं है। तवक्कुल, भरोसा अल्लाह की इबादत की एक किस्म है। अल्लाह ताला ने फरमाया, वअलल्लाहि फतवक्कलू इन कुंतुम मुमिनीन। अल्लाह पर भरोसा, तवक्कुल रखो अगर तुम मोमिन हो। भरोसा, तवक्कुल सिर्फ अल्लाह पर होना चाहिए, काले टीके पर नहीं। नाजरीन, इस्लाम की अदालत में रखने के बाद यह बात पता चली कि जो लोग कहते हैं कि काला टीका नजर बद से बचाता है, यह बात झूठी है और बातिल अकीदा है। नाजरीन, आखिरी बात यह कि नजर बद से बचने के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखलाई है। नबी मुहतरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हसन व हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा पर आप ये दुआ पढ़कर दम किया करते थे, और वो दुआ ये है, अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा मिन कुल्लि शैतानिन व हाम्मा व मिन कुल्लि ऐनिन लाम्मा। मैं पनाह मांगता हूं अल्लाह के पूरे पूरे कलिमात के जरिया हर एक शैतान से और हर एक जहरीले जानवर से और हर नुकसान पहुंचाने वाली नजर बद से। और ये दुआ डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप लोग हासिल करना चाहें तो वहां से हासिल कर सकते हैं। आप भी इस दुआ को याद कर लें और अपनी जिंदगी में पढ़ने का एहतिमाम करें और अपने बच्चों पर भी पढ़कर दम करें। इंशाअल्लाह आप और आपके बच्चे नजर बद से महफूज रहेंगे। याद रखिए नाजरीन, बिना तहकीक कोई भी मैसेज फॉरवर्ड ना करें। एक गलत मैसेज आपको गुनाह के दलदल में ढकेल सकता है। अगर आप भी किसी दीनी मसले या वीडियो या मैसेजेस की जांच पड़ताल कराना चाहते हैं तो हमें इस नंबर पर फॉरवर्ड करें। दीजिए मुझे इजाजत, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी एक नए वायरल इस्लामिक इशू के साथ, यही इस्लाम की अदालत में। खबरें कितनी सच्ची कितनी झूठी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।